Hello everyone. So today's topic I am taking management lessons from Bhagavad Gita with examples. ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और वैसे भी न्यू टॉपिक है एमपी का सेमेस्टर वन में, तो जितने भी न्यू टॉपिक्स होते हैं उनके बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि वो आपको नज़र ही आने वाले हैं क्वेश्चन पेपर में। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, कुछ बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी कि Management Lessons from Bhagwad Gita और रामायण को एक्सप्लेन किया जाए। काफ़ी बुक्स में ये कुछ कुछ डिफ़िकल्ट भी लग रहा है सबको, लेकिन यहाँ पे कुछ मैंने इजी पॉइंट्स लिए हैं, उसको एग्जाम्पल्स के तौर पर समझाने की कोशिश करूँगी मैं आपके लिए, और होपफुली ये आपको इजी लगेगा। फिर उसके बाद आप किसी भी बुक से या कहीं से भी कर सकते हैं, वो आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, आप चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। So Bhagavad Gita is an ancient Hindu scripture that contains valuable insights on management, leadership and self development. Bhagavad Gita किसका पार्ट है? इंडियन एथोस का पार्ट है, हम वहीं से कर रहे हैं। इंडियन एथोस का मतलब वैल्यूज़ और प्रिंसिपल्स जो हमें इंडियन एथिक्स से मिलते हैं, तो Bhagwad Gita उसी का ही पार्ट है। उसमें काफ़ी सारी इंसाइट्स मिलती है जो मैनेजमेंट, लीडरशिप और सेल्फ डेवलपमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट काम आती है। तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं जिसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन को मैंने फाइव पॉइंट्स में डिवाइड किया है और यहाँ से क्लियर हो जाएगा आपको कि Bhagwad Gita से मैनेजमेंट लेसन्स कौन-कौन से मिलते हैं। सबसे पहले focus on the present moment. Bhagavad Gita teaches the importance of focusing on the present moment rather than worrying about the past और फ्यूचर। तो Bhagwad Gita हमें सिखाती है कि हमें प्रेजेंट में जीना चाहिए, भविष्य के बारे में आज चिंता करने की बजाय उस पर काम करना चाहिए और प्रेजेंट मोमेंट को ही ध्यान में रखकर अपनी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। This is an essential lesson for managers who need to stay focused on their current task and responsibility. अब इसका क्या एग्जाम्पल हो सकता है? For example, imagine a manager who is constantly worrying about missed deadlines or upcoming projects. By focusing on the present moment and taking one step at a time, the manager can improve their productivity and of course reduce stress levels. So example दिया गया है कि किसी मैनेजर को कुछ काम मिला है, आपकी डेडलाइन मिस हो रही है, है ना, तो आप फ्यूचर को के बारे में स्ट्रेस लेने की बजाय जो आपके हाथ में जो आज है, जो आप कर सकते हो, वो आपको करना चाहिए। I am sure यहाँ से आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में भी, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ में और इवन किसी भी तरह के स्टेज पे हमें काफ़ी सारे स्ट्रेस रहते हैं। उन स्ट्रेस को हम कैसे दूर भगा सकते हैं? Focus on the present moment, यानी कि जो आज है उसके ऊपर फोकस कीजिए, उसको वेस्ट मत कीजिए। Second point is lead by example. तो Bhagavad Gita emphasizes the importance of leading by example. A manager who sets a positive example by demonstrating hard work, honesty and integrity can inspire their team to do the same. So Gita का एक गीता का जो अध्याय था, कुरुक्षेत्र में जब लड़ाई हुई थी तो श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का सार सुनाया था। तो लीड बाय एग्जाम्पल यहाँ से आप एक आइडिया ले सकते हो कि किस तरह से एक लीडर बनकर, किस तरह से आप एक रोल मॉडल बनकर अपने टीम मेंबर्स को इंस्पायर कर सकते हो। अगर आप खुद ही ऑनेस्ट या इंटेग्रिटी नहीं है आप में तो आप किसी को इंस्पायर नहीं कर पाओगे। अगर आप खुद ही बहुत ज़्यादा नेगेटिव पर्सन हो तो आप सामने वाले को पॉजिटिविटी फील ही नहीं करा सकते। उसी तरह for example in the organization setting a manager who is always punctual, respectful and reliable can inspire, inspire their team members to adopt similar behavior. अगर आपका मैनेजर ही लेट आता है ऑफिस में तो ऑब्वियसली वो एक ऐसा पॉजिटिव मैसेज स्प्रेड नहीं कर पाएगा अपने टीम मेंबर्स को। तो जैसी आप अपनी टीम चाहते हो you have to be a role model like this only. ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, देख कर सीखते हैं, बजाय कि कोई हमें ज्ञान बांटे। तो बच्चे क्या होते हैं, बड़ों को देख कर सीखते हैं, जैसे वो करते हैं बच्चे भी वैसे ही करते हैं, ठीक उसी तरह। Third point, embrace change. Bhagwad Gita teaches that change is an essential part of life, that is essential to embrace change and adapt to new situation. कि चेंज इनएविटेबल है, हमारी लाइफ का पार्ट है। हमें अपने लाइफ में चेंज के अकॉर्डिंग खुद को चेंज कर लेना चाहिए, क्योंकि संसार में परिवर्तन ही एक ऐसा नियम है जो हमेशा चलता रहेगा, राइट। तो परिवर्तन ही सृष्टि का नियम है, चेंजेस आते रहते हैं हमारी खुद की लाइफ में, संस्कृति में, संसार में। देखा जाए तो कोविड कैसे आया, इतना बड़ा चेंज लेकर आया और उस चेंज की वजह से कितनी सारी चीज़ें हुई। ठीक उसी तरह a manager who can adapt to changing circumstances and encourage their team to do the same can success in a rapidly evolving business environment. A manager who encourages their team to learn new skills and stay up to date with the latest industry trend can keep their team relevant and competitive. उसी तरह एक मैनेजर को भाप लेना चाहिए कि उसकी ऑर्गेनाइजेशन में आने वाला परिवर्तन किस तरह का होगा। क्या वो टेक्नोलॉजिकल चेंज है? अगर वो टेक्नोलॉजिकल चेंज है, उसे पहले से ही तैयारी कर लेनी चाहिए कि now skills are to be reskilled, reskilling is should be done, training should be given to the employees, you know, so that they can adapt to the changes, they can adapt to the dynamic environment. Next point is develop a sense of detachment. Develop a sense of detachment. तो ये रूल क्या बताता है that the Bhagwad Gita teaches the importance of developing a sense of detachment from the result of our actions.
A manager who focus on doing their best work rather than worrying about the outcome can maintain a inner calm and sense of clarity. इसका मतलब कि आपको अपने कर्मा पर ध्यान देना चाहिए, और जबकि हम कहाँ ध्यान देते हैं? रिजल्ट्स के ऊपर, हमेशा रिजल्ट्स के ऊपर। रिजल्ट्स हमें क्विक मिलने चाहिए, कोई हमें बस जल्दी से समझा दे, दस मिनट में एक मिनट में समझ आ जाए, क्योंकि हम इतना ज़्यादा भाग भाग रहे हैं हर चीज़ में, तो हमें वो चीज़ लगती है कि रिजल्ट भी ऐसे मिलने चाहिए, बिल्कुल ऐसे चुटकी बजा के सब काम हो जाने चाहिए। तो जब तक आप अपने आप को डिटैच नहीं करोगे रिजल्ट से, अपने कर्मा पर ध्यान नहीं दोगे, तब तक आप परिपूर्ण नहीं होंगे। All right, it means that you have to, you know, very much focus, you have to concentrate on what you have to do in your life. So don't waste any single moment. For example, a manager who focusing on delivering high quality work rather than obsessing over the outcome can inspire their to do the same. इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन सेटिंग में अगर एक मैनेजर हाई क्वालिटी वर्क पर ज़्यादा ध्यान देता है, ट्रेनिंग के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहा है, एम्प्लॉयज़ के रिलेशनशिप बिल्डिंग पर ज़्यादा ध्यान दे रहा है, आउटपुट के ऊपर ध्यान उसका ज़्यादा है, बजाय कि उसकी चिंता करने पर कि हाय पता नहीं क्या हो जाएगा, हाय ये सेल्स टारगेट पूरा होगा नहीं, हाय एम्प्लॉयज़ कैसे बिहेव करेंगे, तो इन चीज़ों की ऊपर एक जो, जो स्ट्रेस है इन चीज़ों का, उसको छोड़कर जो वो कर सकता है उसे वो काम करने चाहिए। Last point is build strong relationships. तो Bhagwad Gita क्या कहती है? Bhagavad Gita emphasizes the importance of building strong relationship with each other. It gives the message, message of compassion as well as respect, that we should value each other, you know, we should respect each other, we should be helping hand to each other. A manager who can build strong relationship with their team, colleagues and clients can create positive work environment and achieve better results. For example, अब for a, a manager who takes the time to understand their team's strength, weaknesses and goals can build a sense of trust and collaboration. इसका सीधा-सीधा मीनिंग ये है कि अगर एक मैनेजर का एम्प्लॉयज़ में ट्रस्ट नहीं है, ऑल राइट, अगर उन दोनों के बीच में म्यूचुअल रिस्पेक्ट नहीं है, एक दूसरे की बात नहीं समझते, कम्युनिकेशन क्लियर नहीं है, दोनों एक दूसरे को समझने को तैयार नहीं है, तो उस सेंस में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं कर पाएगी। तो ये जो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप्स की बात की जाती है, यही बातें Bhagwad Gita में भी बोली गई है कि हमें एक दूसरे के साथ एक कंपैशन और एक ट्रस्ट रखना चाहिए, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। Overall, Bhagavad Gita offers valuable lesson for managers who want to lead with integrity, build strong relationship and achieve success in a rapidly changing environment. So 5 points कौन-कौन से हैं? Focus on the present moment, lead by example, embrace change, develop a sense of detachment and build strong relationship.
I hope these are easy for you and I tried it so that, uh, you will understand in a better and easy way. आपको क्लियर हो गया। आप किसी भी बुक से कर सकते हो, आप इसको मिक्स कर सकते हो या सिर्फ इसी को कर सकते हो। It's up to you. Thank you so much, all the best.